नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, टोटी से कम पानी आता है और वाटर टैंक आप जल्दी सफाई नहीं कराते हैं, जिसकी वजह से टोटी में काफ़ी ज़्यादा कम पानी आता है और टंकी तो गंदी होती है तो इससे बहुत सारी समस्याएँ तो उत्पन्न होती ही हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैं आपको दिखाऊंगा कि पाइपों में किस तरीके की कचड़े, किस तरीके की गंदगी, हम टंकी तो ऊपर ऊपर से साफ़ करा लेते हैं लेकिन पाइपों में कभी ध्यान नहीं देते हैं। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये देखिए दोस्तों कितना ज़्यादा काला है। तो ये तो यहाँ से है, बाकी अंदर पाइपों में काफ़ी ज़्यादा ऐसे लेयर बना होगा। तो इसकी भी क्लीनिंग हमें जब भी टंकी साफ़ कराएं तो इसकी भी क्लीनिंग हमें करते रहना चाहिए। दोस्तों वाटर टैंक क्लीनिंग तो हम प्रोफेशनल वे में करते ही हैं, बाकी Pipeline cleaning भी हमें करते रहना चाहिए, ठीक है। तो जब भी दोस्तों आप टंकी साफ़ कराएं तो एयर पाइप के रास्ते ज़रूर आप कोई ना कोई लिक्विड उसमें ज़रूर डाल दें, ताकि जो भी है थोड़ा मोड़ा क्लीनिंग उसमें होते रहे, है ना। वॉल को आप नीचे से बंद कर सकते हैं और एयर पाइप के रास्ते लिक्विड को डालकर पाँच दस मिनट छोड़ के आप क्लीनिंग मतलब हो पाएगा आपका, ठीक है। तो टोटी को खोलना रहता है सिंपली और सारा कचरा पानी के रास्ते निकल जाता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टैंक कितना ज़्यादा गंदा है। और उसी तरीके से एयर पाइप में और बाकी जितनी भी पाइपलाइन नीचे तक टोटी तक गई हुई है, सारे पाइपों में इसी तरीके से गंदगी होती है। तो हमारे पाइप में भी आपको लिक्विड डालना चाहिए। तो लिक्विड के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहाँ पे जाके विजिट करके चेक कर लीजिएगा। बाकी गंदगी आप देखेंगे तो बिल्कुल इस तरीके से गंदगी। तो दोस्तों हमारे पास अवेलेबल है ब्लू स्काई का हार्ड वाटर स्टेन रिमूवल, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। पाँच लीटर या फिर दो लीटर जितना भी आपको चाहिए उस क्वांटिटी में आप उस हिसाब से विजिट करके उसको परचेज कर सकते हैं अमेजॉन से। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये टैंक में हम डाल रहे हैं, इसको आप Pipeline cleaning में भी ये सेम लिक्विड डाल सकते हैं। अगर आपका सिंगल फ्लोर है तो आप यहाँ पे दो से तीन लीटर डाल सकते हैं, डबल फ्लोर है तो आप पाँच से छः लीटर के करीब डाल सकते हैं। तो सारा कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पे जाकर चेक कर सकते हैं। बाकी आप टैंक में देख सकते हैं किस तरीके से ब्लैक ब्लैक जो कार्बन्स है, ब्लैक ब्लैक जो इतनी ज़्यादा गंदगी है, अपने आप नीचे की तरफ डाउन होते जा रहा है, ठीक है। तो ब्लू स्काई का हार्ड वाटर स्टेन रिमूवल आप परचेज करने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं बल्क ऑर्डर्स के लिए। बाकी पाँच लीटर और दो लीटर के लिए आप अमेजॉन पर इसका चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो सिंपली दोस्तों आपको एयर पाइप में डालना होता है और आफ्टर क्लीनिंग रिजल्ट मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये हमने देखिए प्रोफेशनल वे में इसको क्लीनिंग करते हैं, आप यहाँ पे क्लीनिंग रिजल्ट भी देख पाएंगे। बाकी एयर पाइप में जब लिक्विड आप डाल दें तो कम से कम दस से पंद्रह मिनट छोड़ दें और उसके बाद टोटी को, सारे टोटी को खोल देना होता है और टंकी में पानी चला के पूरा पानी नीचे की तरफ बहा देना होता है, ठीक है। मतलब आधा घंटा तक पानी नीचे टोटी के रास्ते गिरने दें, जिससे साथ में कचड़े भी नीचे की तरफ गिर जाएंगे, है ना। तो ये देखिए दोस्तों परफेक्ट क्लीनिंग हुई है और अभी मैं after cleaning result, final result आपको यहाँ पे दिखाऊंगा।
तो ये रहा दोस्तों हमारा आफ्टर क्लीनिंग रिजल्ट। दोस्तों वाटर टैंक क्लीनिंग के साथ में हमेशा हमें Pipeline cleaning भी कराते रहना चाहिए, मतलब उसमें लिक्विड डालते रहना चाहिए। तो हमारे पास ब्लू स्काई का हार्ड वाटर स्टेन रिमूवल है, इसको आप लोग टैंक क्लीनिंग के साथ में आप Pipeline cleaning में भी इसको यूज करिए, क्योंकि दोस्तों समस्या जब बड़ी हो जाएगी तब आपको इसमें बहुत ज़्यादा परेशानी होने वाली है। क्योंकि दोस्तों इसमें तोड़ फोड़ भी हमें करने पड़ते हैं जब एयर पाइप जाम हो जाता है, और एयर पाइप एंड जो भी पाइपलाइन है नीचे तक टोटी तक गई हुई है पाइपलाइन, उसमें जब जाम ब्लॉकेज हो जाता है तो हमें बहुत ज़्यादा तोड़ फोड़ करवाना पड़ता है और बहुत ज़्यादा समस्या झेलनी पड़ती है। ऐसे बहुत सारी इंक्वायरीज आती रहती हैं। तो इसको समय से पहले ही अगर क्लीनिंग कराते रहेंगे, हर छः महीने एक साल पे अगर हम इसको क्लीनिंग कराते रहेंगे पाइपलाइन एंड टैंक को, तो ऐसी कोई भी समस्या नहीं आएगी, आरओ में भी प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी, कोई भी ऐसी बीमारियां और बाकी कोई भी चीज़ें नहीं होंगी। तो ये परचेज करने के लिए आप नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन को चेक कर सकते हैं। और ये बहुत ही परफेक्ट लिक्विड है Pipeline cleaning के लिए और वाटर टैंक क्लीनिंग के लिए। इसका आप गूगल पे भी जाके सर्च कर सकते हैं। और बाकी चलता हूँ आज की वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।